स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं बिहार में आई हुई एक न्यू वैकेंसी के बारे में, जिनमें आपको एमटीएस, कंप्यूटर ऑपरेटर, तकनीकी सहायक इस टाइप के आपको जो पोस्टें देखने को मिल जाती है। यहां पर अगर आप मैट्रिक भी पास हैं तो भी आप इसके लिए जो है आवेदन दे पाएंगे। सैलरी की बात करें तो सैलरी यहां पर आपको बीस हज़ार दो सौ आपको पर मंथ दिए जाएंगे। इनका आवेदन जो है वो शुरू है। इनकी अंतिम जो तिथि है वो पच्चीस दस दो हज़ार बीस रखी गई है। इनका ऑफिशियल नोटिस जारी कर दिया गया है। चलिए आपको फुल notification दिखाते हैं और आपको पूरी जानकारी देते हैं कि कैसे आपको आवेदन करना होगा। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं कि nalanda open university से इस वैकेंसी को निकाला गया है, जो कि इनका Official website है nalanda open university dot com और इनका यहाँ पर जो एड्रेस दिया हुआ है, यहाँ पर फोन नंबर भी दिया हुआ है, आप इनसे कांटेक्ट करके भी अच्छे से जानकारी ले सकते हैं। नीचे आएंगे तो यहाँ पर वैकेंसी के बारे में पूरी जानकारी दी हुई है। यहाँ पर देख सकते हैं कि दिनांक छब्बीस नौ दो हज़ार बीस से पच्चीस दस दो हज़ार बीस तक के बीच आपको यहाँ पर जो है आवेदन देना होगा। यहाँ पर आएंगे तो वैकेंसी के बारे में आपको पूरी जानकारी देखने को मिल जाती है। पदनाम यहाँ पर देख पा रहे हैं, टोटल यहाँ पर जो है छह पदों पर इस वैकेंसी को निकाला गया है। पहला यहाँ पर आता है सहायक का, जिसमें आपको नौ हज़ार तीन सौ से लेकर के आपको देख पा रहे हैं कि चौंतीस हज़ार आठ सौ आपको यहाँ पर जो है यानी कि वेतन रहने वाला है। और यहाँ पर देखिए सभी के लिए टोटल यहाँ पर जो है इकतीस यहाँ पर पद दिया हुआ है। योग्यता यहाँ पर आपको स्नातक लगने वाला है, यानी कि अगर आप ग्रेजुएशन है तो आप सहायक के लिए आवेदन दे सकते हैं। जिनमें यहाँ पर बताया गया कि आवेदक की जो उम्र है वो पैंतालीस वर्ष से ज़्यादा नहीं हो, यानी कि पैंतालीस से कम होना चाहिए। तो इस टाइप से यहाँ पर दिया गया है। दूसरे पोस्ट के यहाँ पर पदनाम की बात करें तो तकनीकी सहायक में आपको देख पा रहे हैं कि वेतन नौ हज़ार तीन सौ से चौंतीस हज़ार आठ सौ यहाँ पर आपको सैलरी रहने वाली है, जिनमें टोटल जो पद है वो पाँच है। और इसमें भी अगर आपने स्नातक कर रखा है ग्रेजुएशन किसी भी कोर्स से तो आप यहाँ पर जो आवेदन दे पाएंगे। इनमें भी जो उम्र है वो पैंतालीस से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। तीसरे यहाँ पर पोस्ट की बात करें तो कंप्यूटर ऑपरेटर की है, जिनमें आपको वेतन देखिए पाँच हज़ार दो सौ से लेकर के बीस हज़ार दो सौ आपको यहाँ पर पर मंथ यहाँ पर दिए जाएंगे। इनमें टोटल जो है वो पाँच ही सीट है, देख पा रहे हैं। इनमें अगर आप स्नातक कर रखे हैं तो भी आप यहाँ पर जो है आवेदन दे पाएंगे। और यहाँ पर वह एज की बात करें तो वही है, पैंतालीस वर्ष से कम होना चाहिए। चौथे में यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर देखिए निम्न वर्गीय लिपिक के लिए, जिनमें आपको टोटल जो है पद दिए हुए वो तेरह है। इनमें अगर आप इंटरमीडिएट पास हैं, यानी कि इंटर अगर आप पास हैं तो आप इसके लिए जो है आवेदन दे पाएंगे। उम्र इनमें वही पैंतालीस से कम होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर पांचवा जो पोस्ट है वो एमटीएस का है, जिनमें आपको वेतन देखिए पांच हज़ार दो सौ से लेकर के बीस हज़ार दो सौ आपको दिए जाएंगे, जिनमें आपको टोटल यहाँ पर जो है नौ ही यहाँ पर पोस्टें खाली है। और इनमें सिर्फ और सिर्फ देखिए मैट्रिक अगर आपने कर रखा है, मैट्रिक पास है तो आप इसके लिए जो है आवेदन दे पाएंगे। उम्र वही है पैंतालीस वर्ष से ज़्यादा नहीं होना, यानी कि पैंतालीस वर्ष से आपको कम यहाँ पर एज लगने वाला है। और यहाँ पर छठे पोस्ट की बात करें तो वाहन चालक के लिए इनमें भी आपको वही सैलरी रहेगा। इनमें टोटल यहाँ पर एक ही पोस्ट खाली है, जिनमें अगर आपने मैट्रिक कर रखा है तो आप इसके लिए जो है आवेदन दे पाएंगे। उम्र आपको वही पैंतालीस वर्ष से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो इस टाइप से यहाँ पर देखिए छह यहाँ पर निकाली गए, जो कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। इन notification को अगर आप अच्छे तरीके से पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारे Telegram में जाकर के ज्वाइन होकर के डाउनलोड करके इसको आप अच्छे से पढ़ सकते हैं। यहाँ पर आएंगे तो यहाँ के इनके बारे में पूरी जानकारी दी गई है। जो नालंदा विश्वविद्यालय से हैं उनके तहत यहाँ कर्मियों की नियुक्ति के लिए जो है उम्र सीमा में छूट दी जाएगी। कंप्यूटर ज्ञान रखने वाले यहाँ पर देख पा रहे हैं दुरुस्त शिक्षा विश्वविद्यालय ने अनुभव रखने वाले उम्मीदवारों को नियुक्ति की जो प्रक्रिया दी जाएगी और इच्छुक यहाँ आरक्षण के नियमों का जो है पालन किया जाएगा। इच्छुक उम्मीदवारों यहाँ पर देखो वेबसाइट पर दिए गए इसको यानी कि डाउनलोड कर सकते हैं notification को इसकी Official website पे भी जा करके। और यहाँ पर बताया गया कि दिनांक 25 अक्टूबर 2020 तक संध्या 5 बजे तक हाथों हाथ आपको विश्वविद्यालय के मुख्यालय में आपको जमा कर सकते हैं। यानी कि ये जो आपको आवेदन है ऑनलाइन नहीं होने वाला, आपको ऑफलाइन के माध्यम से ही देना है। यहाँ पर देख सकते हैं कि 25 दस 2020 तक जो है ऑफलाइन आवेदन आमंत्रित किए जाएंगे। और यहाँ पर देखिए इनका एड्रेस भी दिया हुआ है, या फिर नालंदा विश्वविद्यालय यानी कि इनके संस्था में जाकर के आप यहाँ पर जो विश्वविद्यालय में देख पा रहे हैं कि मुख्यालय में जमा कर सकते हैं। आवेदन शुल्क के रूप में उम्मीदवारों को प्रत्येक पद के लिए अलग अलग पाँच सौ रुपये का जो है बैंक ड्राफ्ट जो कि आपको करवाना होगा। उनके बाद लिफाफा में डाल करके इन सभी कागजातों के साथ आपको अटैच कर देना, ठीक है। जो कि मैट्रिक से भरेंगे तो मैट्रिक आपको डॉक्यूमेंट वगैरह सारा दे करके अटैच करके लिफाफा में डाल करके, ठीक है, तभी आपको यहाँ पर जो है जा करके जमा करना होगा हाथों हाथ, ठीक है। नालंदा खुला विश्वविद्यालय पटना के नाम पर दे हो यहाँ पर जमा करना है, अनिवार्य है। तो वहां पर आपका एड्रेस है वहीं पर आपको जमा करना होगा। और यहाँ पर बताया गया कि दिनांक 25/10/2020 के बाद प्राप्त आवेदन पत्रों पर जो कोई विचार नहीं किया जाएगा। ये तो था इनका फुल notification. अब चलिए बात करते हैं कि फॉर्म भरने के लिए आपको आवेदन पत्र यानी कि फॉर्म आपको कहां से मिलेगा। तो जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं कि ये है आवेदन पत्र फॉर्म भरने का, देख पा रहे हैं कि nalanda open university Patna इस टाइप से दिया हुआ है। तो आपको ये फॉर्म आपको जो है डाउनलोड कर लेना है, नीचे में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, साथ साथ Telegram में भी दे दूंगा, आप डाउनलोड करके जिनको जो आप प्रिंट करवा लीजिए, ठीक है। प्रिंट करने के बाद इस फॉर्म को अच्छे तरीके से यहाँ पर भर दीजिए। देख पा इस तरीके से दिया हुआ है। यहाँ पर एप्लीकेशन पोस्ट का नाम लिखेंगे कि आप किसके लिए भर रहे हैं, जिनमें आपको छह पोस्ट दिए हुए थे। उनके बाद यहाँ पर आपको फोटो डालना है, यहाँ पर आप डेट ऑफ बर्थ सिग्नेचर कर देंगे, नेम डालेंगे, आधार नंबर डालेंगे, फादर्स नेम, मदर्स नेम, देख पा रहे हैं कि सब चीज यहाँ पर दिया हुआ है। डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, अपना यहाँ पर एड्रेस डाल देना, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपका परमानेंट एड्रेस है वो डालेंगे, mobile number, email ID, category जो भी आते हैं यहाँ पर टिक कर देंगे। और एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपकी क्या है वो यहाँ पर आप इसको मेंशन कर देंगे। यहाँ पर आप अगर ने ट्वेल्थ किया तो ट्वेल्थ यहाँ पर डालेंगे, ग्रेजुएशन किया तो भी आपको यहाँ पर देना होगा, बोर्ड यूनिवर्सिटी डालेंगे, आपने कब पास किया, आपका मार्क्स कितना है, परसेंटेज, डिवीजन, रिमार्क, यहाँ पर आपको पूरी अच्छी तरीके से आपको फॉर्म भर देना है। नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर जो है नेचर ऑफ अपॉइंटमेंट मांगा जाएगा, तो यहाँ पर आप टेम्परेरी कॉन्टैक्ट डालेंगे, डेट ऑफ ज्वाइनिंग डालेंगे, इस तरीके से यहाँ पर आपको डाल देना है। उनके बाद यहाँ पर आपको नोट में देखिए बताया गया कि self attaches photos copies all required document, age proof, educational qualification copy, और यहाँ पर देख पा रहे हैं कि कैटेगरी वाइज आपको सभी अटैच करने होंगे। यानी कि जब आप फॉर्म भरेंगे तो आपको एज प्रूफ के साथ यानी कि आधार कार्ड, उनका फोटोकॉपी जो भी आप यहाँ पर देंगे, यानी कि जो भी यहाँ पर आप यानी कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन देंगे तो सभी का उनके यहाँ पर एक कॉपी उनका फोटोकॉपी अटैच करने के साथ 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 आपको बैंक के द्वारा ड्राफ्ट बनाने के बाद आपको पूरी यहाँ पर देनी होगी लिफाफे में डाल करके, और सही एड्रेस पर आपको भेजना होगा।
इस टाइप से यहाँ पर दिया हुआ है और यहाँ पर डिक्लेरेशन दिया, आप इनको पढ़ सकते हैं। उनके बाद यहाँ पर हिंदी में सिग्नेचर करेंगे और यहाँ पर इंग्लिश में। इस तरीके से आप इन फॉर्म को अच्छी तरीके से भर लीजिए और इनके यानी कि nalanda open university में आप वहाँ पे भी भवन में जाकर के जमा कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप लोग इस फॉर्म को भर सकते हैं। ये ऑनलाइन नहीं होगा, ठीक है, ये आपको ऑफलाइन के माध्यम से ही दिया जाना है। तो आप लोगों के पास काफ़ी अच्छा मौका है, अगर आपने यहाँ पर मैट्रिक भी पास किए हैं तो भी आप इसके लिए जो है आवेदन दे पाएंगे। I hope हमने आपको समझाने की पूरी कोशिश की है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों को भी इसके बारे में बताएं ताकि उन लोगों को भी मालूम चल सके।